हेलो बच्चों, welcome to Myacademy. बच्चों यहाँ पर series कॉम्बिनेशन पर एक क्वेश्चन गिवन है आपको और बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। एक बार क्वेश्चन पहले रीड करते हैं। क्वेश्चन में ये गिवन है, figure shows two capacitors connected in series. बच्चों यहाँ पर अगर आप देखो तो एक कैपेसिटर है C1 और दूसरा है कैपेसिटर C2। ये दोनों कैपेसिटर एक दूसरे के साथ series में कनेक्टेड है। आप ये समझ पा रहे होंगे series का मतलब क्या है कि जैसे एक कैपेसिटर हुआ और एक कैपेसिटर के साथ ही हमने दूसरा इस तरह से कनेक्ट कर दिया कि वन आफ्टर अनदर इस तरह से, तो ये series कॉम्बिनेशन बन गया। और फिर इनको हमने एक बैटरी से कनेक्ट कर दिया और इस बैटरी का कुछ पोटेंशियल डिफरेंस होगा। And join to a battery. The graph shows the variation of the potential as one move from as one moves from left to right on the branch containing the capacitors. बच्चों इसमें आपसे बोला गया है कि अगर कोई, अ, लेफ्ट से राइट में मूव करता है, बात समझना, अगर कोई लेफ्ट से राइट में मूव करता है मतलब, अ, यहाँ से आप ऐसे जाते हो, लेफ्ट से राइट में मूव करते हो, आप ऐसे मूव करते हो, तो पोटेंशियल का जो वेरिएशन है, पोटेंशियल का जो वेरिएशन है एक्स के साथ, मतलब डिस्टेंस के साथ, वो यहाँ पर आपको इस तरह से गिवन है। तो आपसे इसमें पूछा जा रहा है कि करेक्ट ऑप्शन कौन सा होगा, C1 greater than C2 होगा, C1 is equal to C2 होगा, C1 less than C2 होगा, या फिर इतनी इंफॉर्मेशन सफिशिएंट नहीं है कि आप ये बता सकोगे C1 C2 में कौन सा ग्रेटर है, कौन सा स्मॉलर है या इक्वल है। बच्चों एक बार पहले खुद से भी थोड़ा सोचो कि आप किस तरह से इस क्वेश्चन को डील करोगे कि अगर आपके पास ये क्वेश्चन आए कि पोटेंशियल का x के साथ आपको वेरिएशन दिया जाए और आपसे पूछा जाए कि C1 C2 में कौन सा ग्रेटर है, कौन सा स्मॉलर है। देखिए एक बात पहले ये समझिए कि series कॉम्बिनेशन, पहले मैं थोड़ा इसके बारे में बताऊँगा फिर यहां पर ग्राफ पे आऊँगा। अगर series कॉम्बिनेशन में एक बात आपको पता होनी चाहिए कि भाई अगर कॉम्बिनेशन series वाला है, series कॉम्बिनेशन है, तो दोनों capacitors पर चार्ज की वैल्यू सेम होगी। अगर ये बात समझ में आती है तो फिर आगे हम बढ़ सकते हैं। मतलब ये कि बच्चों यहां पर आपको गिवन है दो capacitors, एक है C1 और दूसरा है C2। ये हो गया C1 capacitance का और इसकी कैपेसिटेंस क्या है, C2 है। हमें पता है क्योंकि ये दोनों series में है, इसका मतलब बच्चों दोनों पर चार्ज की वैल्यू सेम होगी। यानी कि अगर इस कैपेसिटर पर Q चार्ज है तो इस कैपेसिटर पर भी Q चार्ज होगा, यानी कि हम क्या बोलेंगे कि चार्ज दोनों पर सेम है। तो एक बात बताइए, अगर चार्ज दोनों पर सेम है तो क्या मैं इस चार्ज को, आ, कुछ इस तरह से लिख सकता हूं, चार्ज इज इक्वल टू बच्चों क्या होता है, CV। चार्ज इज इक्वल टू क्या होता है, C इंटू we. We क्या होता है, पोटेंशियल डिफरेंस। अगर मैं ऐसा लेट कर लूं कि भाई C1 के अक्रॉस जो पोटेंशियल डिफरेंस है वो V1 है और जो C2 है उसके अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस V2 है, तो हम क्या लिखेंगे चार्ज को C1 V1, या फिर हम लिख सकते हैं C2 V2, ऐसे लिख सकते हैं। भाई हमने कहा कि चार्ज तो दोनों पर सेम होगा, यानी कि दोनों पर जो सीवी की वैल्यू होगी वो सेम होगी। मतलब कैपेसिटेंस और पोटेंशियल डिफरेंस का जो प्रोडक्ट है वो दोनों के लिए क्या होना चाहिए, इक्वल होना चाहिए। तो इसके लिए सीवी की वैल्यू और इसके लिए सीवी की वैल्यू क्या होनी चाहिए, सेम होनी चाहिए। अब थोड़ा सा दिमाग लगाओ, अगर आपको ये पता चल जाए कि पोटेंशियल डिफरेंस किसका ज्यादा है और किसका कम है, क्योंकि बच्चों एक बात समझ में आ रही है कि अगर दोनों का सीवी सेम है तो हम कहेंगे जिसका पोटेंशियल डिफरेंस ज्यादा होगा, जिसके अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस ज्यादा होगा उसकी कैपेसिटेंस कम होनी चाहिए ताकि सी और वी का प्रोडक्ट सेम रहे। यही तो बोलेंगे भाई। जैसे आ, कुछ भी इसमें हो सकता है, मैंने सिंपल से बोला है कि जिसके अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस ज्यादा हुआ उस पर उसकी कैपेसिटेंस कम होनी चाहिए, या ऐसे बोल सकते हो कि जिसकी कैपेसिटेंस कम है उस पर पोटेंशियल डिफरेंस ज्यादा होगा ताकि सीवी सेम रहे दोनों का। अब ग्राफ से बस आपको यह देखना है कि पोटेंशियल डिफरेंस किसके अक्रॉस ज्यादा है। तो बच्चों यहाँ पर एक बात देखो, ये कह रहा है लेफ्ट से राइट में हम आ रहे हैं, तो जब आप लेफ्ट से राइट में आ रहे हो तो कुछ इसके क्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस मिला होगा और कुछ इसके क्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस मिला होगा। चलो ग्राफ में चलते हैं बच्चों। सपोज मैं यहाँ से चलना स्टार्ट करता हूँ, तो जब मैं यहाँ से लेके यहाँ तक आऊँगा तो यहाँ से यहाँ तक तो वायर है, यहाँ से लेके यहाँ तक तो वायर है, मतलब यहाँ पर कोई पोटेंशियल में डिफरेंस नहीं आएगा। यहाँ से लेके यहाँ तक वायर है, यानी कि यहाँ से यहाँ तक पोटेंशियल में कोई डिफरेंस नहीं आएगा। तो देखो पोटेंशियल यहाँ पर कांस्टेंट दिखाया गया है। इसके बाद अगर आप देखो तो बच्चों यहाँ पर आप जरा समझिएगा, इसके क्रॉस अगर हम देखें, इस कैपेसिटर के जैसे ही हमने इस कैपेसिटर को क्रॉस किया, अचानक से यहाँ पर देखो बच्चों क्या आया, एक पोटेंशियल डिफरेंस आया। जैसे ही आपने इस कैपेसिटर को क्रॉस किया एक पोटेंशियल डिफरेंस आ गया। क्लियर है? जैसे ही आपने इस कैपेसिटर को क्रॉस किया एक पोटेंशियल डिफरेंस आया। तो बच्चों ये जो C1 है, C1 के क्रॉस आप पोटेंशियल डिफरेंस अगर V1 late करके चल रहे हो तो बच्चों ये जो पोटेंशियल डिफरेंस आपको यहाँ पर मिला है इसकी वैल्यू कितनी होनी चाहिए, V1। ये समझ में आ गया होगा। चलो और आगे बढ़ते हैं। फिर बच्चों हम यहाँ पर आ गए। अब देखो यहाँ से यहाँ तक वायर है, यानी कि जब वायर के अलोंग चलोगे तो पोटेंशियल में डिफरेंस नहीं आएगा, पोटेंशियल देखो कांस्टेंट है। फिर आपके पास मिला C2, C2 के क्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस V2 मान ले, तो जैसे ही बच्चों हमने कैपेसिटर C2 को क्रॉस किया, देखो फिर से एक पोटेंशियल में डिफरेंस आया। कितना पोटेंशियल डिफरेंस है, ये वैल्यू है बच्चों V2। भाई पोटेंशियल वाली लाइन तो ये है ना, पोटेंशियल में वेरिएशन वाली लाइन तो ये है ना। तो हम क्या बोलेंगे कि इतना पोटेंशियल डिफरेंस किसके क्रॉस है, C1 के क्रॉस है, और इतना पोटेंशियल डिफरेंस किसके क्रॉस है, C2 के। क्या यहाँ से देख के बता सकते हो किसके क्रॉस ज्यादा पोटेंशियल डिफरेंस मिल रहा है? साफ साफ दिख रहा है कि C1 के क्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस देखो इतना है और C2 के क्रॉस सिर्फ इतना है, तो C1 वाले के लिए पोटेंशियल डिफरेंस ज्यादा है। तो बच्चों ग्राफ से हम क्या बोल सकते हैं कि भाई V1 is greater than V2।
V1 is greater than, अभी एक और अच्छी बात बताएँगे इस ग्राफ के अंदर, बट पहले ये चीज समझो, V1 is greater than V2, ये ज्यादा है। तो जिस कैपेसिटर के अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस ज्यादा है उसकी कैपेसिटेंस क्या होनी चाहिए, कम होनी चाहिए। क्यों? क्योंकि CV का जो C और V का जो प्रोडक्ट है वो सेम रहना चाहिए। तो जिसका V ज्यादा उसका C कम, यानी कि C1 less than C2। तो बच्चों अपना आंसर क्या होगा, C1 less than C2। कौन सा ऑप्शन है, C ऑप्शन करेक्ट है। सॉल्व हो गया। अच्छा, मैंने कहा था एक बहुत इंपॉर्टेंट बात बताएँगे। यहां पर बच्चों एक, अ, बात देखो आप, एक पॉइंट इंपॉर्टेंट है। यहां पर अगर मैं इस थीटा की बात करूं, एक ये एंगल थीटा वन ले लो और इस एंगल को थीटा टू ले लो, तो आपको ये थीटा में अगर देखो तो थीटा में एक चीज दिखाई दे रही होगी, थीटा वन की वैल्यू थीटा टू से ज्यादा है। ये यहां वाला एंगल ज्यादा दिखाई दे रहा होगा आपको, theta one is greater than theta two. ये आप समझ रहे हो थीटा में क्या बता रहा है बच्चों? ज्यादा एंगल होने का मतलब ये है कि यहां पर पोटेंशियल एक्स के साथ तेजी से चेंज हो रहा है, यहां पर पोटेंशियल एक्स के साथ चेंज तो हो रहा है लेकिन उतना तेज चेंज नहीं हो रहा जितना फास्टर यहां चेंज हो रहा है। यहां पर चेंज जो है वो काफी तेजी से हो रहा है। तो जहां पर थीटा ज्यादा है वहां पोटेंशियल चेंज होने का जो रेट है मतलब वहां ज्यादा है। और बच्चों पोटेंशियल चेंज होने का रेट जानते हो क्या होता है, इलेक्ट्रिक फील्ड होता है, यानी कि इलेक्ट्रिक फील्ड यहां पर ज्यादा होगी, मतलब कि यहां पर इलेक्ट्रिक फील्ड ज्यादा होगी और होनी भी चाहिए भाई, जब पोटेंशियल डिफरेंस ज्यादा है तो ज्यादा इलेक्ट्रिक फील्ड यहां पर होगी। तो इन शॉर्ट बस आप इतना समझो बच्चों इस क्वेश्चन के लिए, सिंपल सा क्वेश्चन था कि भाई जब आप यहां से यहां पर आ रहे हो तो दो कैपेसिटर मिल रहे हैं, एक है C1 और एक है C2। और जब बच्चों दो कैपेसिटर हैं और दोनों के अक्रॉस हमें बताना है कि, अ, किसका C ज्यादा है किसका C कम है, तो हमने कहा भाई सीरीज में है तो चार्ज तो सेम होगा, चार्ज सेम है इसका मतलब C भी सेम है, तो C पता करना है तो V का आइडिया होना चाहिए, तो जिसके क्रॉस ज्यादा पोटेंशियल डिफरेंस उसका C कम। तो हमने देखा भाई यहां से कि ये पोटेंशियल डिफरेंस C1 के क्रॉस है, ये पोटेंशियल डिफरेंस C2 के क्रॉस है, तो C1 के क्रॉस ज्यादा पोटेंशियल डिफरेंस है, इसका मतलब C1 की वैल्यू कम होगी, तो अपना आंसर क्या जाएगा C। ठीक है, अब आप इसको नोट करो।